तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों तो आज मैं बनाने जा रही हूँ मटर और आलू के पराठे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने धनिया और लहसुन ले लिया है मैंने काफ़ी सारा, जो कि कम दस से बारह से ज़्यादा ही है और दस से बारह मैंने हरी मिर्च ले ली है और एक इंच तक मैंने अदरक ले लिया है यहाँ पे। तो यहाँ पे मटर को मैंने अच्छे से बॉईल कर लिया था। बॉईल करने के बाद मैंने उसे मैशर से मैश कर दिया था, पर उससे नहीं हुआ तो मैंने थोड़ा सा इसे मिक्सी में घुमा दिया मैंने। तो आप भी मैश कर सकते हैं, चाहे मिक्सी में घुमा सकते हैं इसको। तब लहसुन और हरी मिर्च और जी चटनी है, सॉरी, इन सबको हम पीस लेंगे। और इधर मेरा आलू भी बॉईल हो चुका है। तो आलू भी मैंने ज़्यादा नहीं लिया है, मैंने आधी किलो करीब आलू लिया है मैंने, और आधी किलो ही मटर है क्योंकि मुझे ज़्यादा बनाना था, तो आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। तो यहाँ पे धनिया, हरी मिर्च और लहसुन को अच्छे से पीस लेंगे, इन सबको बारीक कर लेंगे। आप जो हो सके तो पानी आप नहीं डालें क्योंकि मेरा मिक्सर जो थोड़ा ख़राब है तो, तो मैंने पानी डाल के मैंने इसको पीसा है। तो आप पानी नहीं डालें तो अच्छा है क्योंकि उससे बैटर आपका गीला हो सकता है। तो यहाँ पे आलू बॉईल हो चुका है, तो आलू को भी हम इसमें डाल देंगे और मैशर से इसको मैश कर देंगे अच्छे तरीके से। आप चाहे तो इसमें लहसुन और हरी मिर्च के साथ आप इसमें जीरा और काली मिर्च भी आप अच्छे से इसमें पीस सकते हैं, उससे है जो आपका टेस्ट और अच्छा आएगा। मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं डाला। तो इसके बाद अच्छे से मैश करने के बाद इसको हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो आप इसे चाहे कचौड़ी की तरह भर के बना सकते हैं, पूड़ी की तरह भी बना सकते हैं, या तो आलू के पराठे के साथ। तो बहुत ही टेस्टी बना था ये मेरा। तो ये मेरी रेसिपी अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। और ऊपर से मैं यहाँ पे देख सकते हैं मैं इसमें Ajwain डाल रही हूँ। तो यहाँ पे Ajwain डालने के बाद मैं इसमें नमक को भी यहाँ पे मिक्स करी हूँ, मैं शूट नहीं कर पाई तो उसके लिए सॉरी। तो आप लोग इसको अच्छे से मैश मिलाने के बाद इसमें आटा देख सकते हैं, यहाँ पे मेरा बहुत ही सॉफ्ट मैंने आटा गूंदा था। जो हम मोइन बनाते हैं आटे का, जैसे कचौड़ी चौड़ी के लिए मोइन बनाते हैं, मैंने उसी तरीके से आटा गूंदा था। आटे में मैंने तेल डाल दिया था, बहुत ही अच्छा कुरकुरा पराठा बना था। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपका पराठा जो है बहुत ही कुरकुरा और क्रिस्पी बनेगा। आप एक बार ट्राई ज़रूर करना ऐसे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं पराठे मैंने बनाना स्टार्ट कर दिए हैं। <clears throat> तो यहाँ पे मैं एक ही पराठा बना के मैं दिखा रही हूँ आप लोगों को। तो यहाँ पे मैं ऑयल डाल रही हूँ। अब पराठे रियली में बहुत ही क्रिस्पी बने थे। अगर आप आटे में अगर तेल डाल के अगर गूँथेंगे, उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तेल को, और फिर उसके बाद आप गुनगुने पानी से उसको ज़रूर गूंदिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे जो पराठे हैं बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार हुए थे। तो प्लीज़ ट्राई ज़रूर करना। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पराठे सिक गए हैं अच्छे तरीके से। तो देख सकते हैं क्रिस्पी होने के कारण जो पराठा है देखो कैसे टूट रहा है यहाँ पे, और अच्छे से मैंने इसको भर दिया था।